नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel dear Guruji पर। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है कि डेली सुबह सात बजे आप सभी के लिए यहाँ पर जो डेली मॉर्निंग का जो डोज है आप सभी को यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है। तो ये पूरा क्लास का टाइमिंग है, एक बार आप चाहो तो जिन्होंने अभी तक स्क्रीनशॉट नहीं लिया एक बार ले लीजिए, बाद में टाइमिंग देख करके अपने आप जो टाइम पर क्लास में आ जाया करिए। फ्री पीडीएफ के लिए आप लोग हमारे Telegram ग्रुप से जुड़ सकते हैं, आपको नीचे लिंक आपको मिल जाएगा। और जिसने अभी तक भाई इंस्टा पे फॉलो नहीं किया, फॉलो करो भाई जाके। जितनी इतनी बार आप सभी से कह रहा हूँ कि इंस्टा पे फॉलो आप लोग कर लीजिए, वहाँ पे भी आपको जो है बहुत सारी चीज़ें जो है आपको मिलने वाली हैं। इसके अलावा दोस्तों आप सभी को पता है मेरी डेली जो है अनअकैडमी पे भी दो से तीन क्लासें चलती हैं, तो आप लोग अनअकैडमी के जो लर्निंग प्लेटफॉर्म है वहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। फॉलो करने के लिए सिंपली आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है और मुझे वहाँ पर जाकर के फॉलो कर लेना। और मेरी क्लासेस का फ़ायदा बिल्कुल फ्री में उठाने के लिए आप लोग मेरा जो इनवाइट कोड है, ठीक है, इस इनवाइट कोड का यूज़ करेंगे तो आप लोग मेरी क्लासेस को अनलॉक कर सकते हैं। Dear Guruji, ये हमारा जो है इनवाइट कोड है। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर सबको पता ही है कि अगर आप लोग प्लस में जुड़ते हो तो भी आप लोग इसी कोड का यूज़ कर सकते हैं। दस परसेंट का डिस्काउंट भी आपको यहाँ पर इसी कोड से देखने को मिल जाएगा। तो चलिए साथियों स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। तो आज का जो पहला क्वेश्चन देखिए आपके सामने ये रहा। सभी लोग यहाँ पर आप लोग भी जो है जवाब देने का प्रयास करिएगा कि महान हिंदू विधि निर्माता निम्नलिखित में से कौन थे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, यहाँ पर सभी लोग जवाब जो देते हुए चलिएगा। महान हिंदू विधि निर्माता जो है निम्नलिखित में से कौन थे। जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया। तो दोस्तों याद रखिएगा मनु, अगर हम बात करते हैं किसके बारे में भाई, मनु के बारे में, तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी दिया गया यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भाई सनातन जो धर्म है ना उसके अकॉर्डिंग मनु जो है वो संसार के पहले पुरुष थे और मनु जो है इनका जन्म लगभग आज से उन्नीस हज़ार सात सौ बीस हज़ार साल पहले जो है माना जाता है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी दिया गया यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि भाई महावीर का जन्म जो है किस राजघराने में हुआ था। क्वेश्चन नंबर दो है, इसका जवाब दीजिए। महावीर स्वामी का जो जन्म है आपका किस राजघराने में हुआ था। दो नंबर क्वेश्चन है, जवाब देखते हुए चलिएगा। तो सभी को पता भाई महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर माने जाते हैं। पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व इनका जन्म हुआ था। और अगर हम बात करते हैं किस राजघराने में हुआ था, तो भाई याद रखिएगा यहाँ पर जितने लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी ज्ञातक क्षत्रिय, तो ठीक है ज्ञातक क्षत्रिय जितने लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर जो इसका बी दिया गया यहाँ पर ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि मोहिनीअट्टम मूल रूप से किस राज्य में जन्मा और विकसित हुआ है। मोहिनीअट्टम के बारे में बताइए सर जी, मूल रूप से किस राज्य में जन्मा है और किस राज्य से जो आपका ये विकसित हुआ है और किस राज्य का ये लोक नृत्य है। तो यहाँ पर जवाब जो, जो है देते हुए चलिएगा। तो भाई याद रखिएगा मोहिनीअट्टम जो है आपका केरल का है, ठीक है। केरल में आप सभी को पता है एक और जो लोक नृत्य है बहुत फेमस है जिसका नाम भाई कथकली है, याद रखिएगा। इसके अलावा आंध्र प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ पर जो है आंध्र प्रदेश की अगर हम बात करते हैं, उड़ीसा की बात करते हैं और तमिलनाडु की बात करते हैं तो तमिलनाडु का भरतनाट्यम है, अभी आगे आपको देखने को मिलता रहेगा। उड़ीसा का उड़िया है, ऐसे आप लोग याद रखते हुए चलिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, कौन सा लोक नृत्य केवल जो है पुरुष कलाकारों द्वारा किया जाता है? क्वेश्चन नंबर चार है, इसका जवाब देते हुए चलिएगा, कौन सा लोक नृत्य जो है केवल पुरुष कलाकारों के द्वारा जो है आपका किया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोग यहाँ पर जवाब जो है देते हुए चलिएगा। तो भैया यहाँ पर याद रखिए दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर है आपका हो जाएगा भाई कथकली की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, कथकली अभी मैंने आपको बताया केरल का भी ये आपका नृत्य है और ये जो है बेसिकली आपका क्या हो जाएगा, ये केवल पुरुषों के द्वारा किया जाता है। जबकि मोहिनीअट्टम देखो, मोहिनी विष्णु जी एक बार मोहिनी अवतार में भी आए थे, तो मोहिनी के रूप में की जाने वाली जो नृत्य है मोहिनीअट्टम है, सभी को पता है। मणिपुर में मणिपुरी किया जाता है, उड़िया उड़ीसा में उड़िया किया जाता है, उड़ीसी किया जाता है और कथकली केरल का है। और मत म, अभी आपको मैंने मोहिनीअट्टम में बताया था, ये भी आपका केरल का ही राजनृत्य है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि सितारा देवी का संबंध जो आपका किस नृत्य से है। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर पाँच है, आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कला और संस्कृत से क्वेश्चन यहाँ पर लिया गया है, इसका जवाब देते हुए चलिएगा भाई सितारा देवी का संबंध जो आपका किस नृत्य से है। जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो सितारा देवी जो है भारत की प्रसिद्ध कथक नृत्यांगना है, ठीक है, क्या है भाई आपकी एक प्रसिद्ध कथक नृत्यांगना है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी दिया गया है यहाँ पर ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पांच नंबर क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर बी जितने लोग जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर छः पूछा गया, बोला गया है जटा और जटिन कहाँ का प्रमुख लोक नृत्य है। क्वेश्चन नंबर छः दिया गया है जटा और जटिन जो है कहाँ का प्रमुख लोक नृत्य है। छह नंबर क्वेश्चन है, जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया। तो जटा और जटिन की अगर हम बात करते हैं तो बिहार, यानी कि बिहार कहाँ, बिहार में जो आपका पटना है, बेसिकली बिहार का जो आपका लोक नृत्य है, बिहार की राजधानी जो आपकी पटना है सभी को पता है। और यह जो है बिहार की अगर हम बात करते हैं तो बिहार में कुछ प्लेसेस है, मगध, मिथिला, कोसी, इस क्षेत्रों में आपका जो जटा और जटिन है आपका ये एक आपका फेमस लोकप्रिय नृत्य है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है कि भाई शास्त्रीय संगीत जो है आपका कहाँ से लिया गया है। सात नंबर क्वेश्चन है, इसका जवाब दीजिए। शास्त्रीय संगीत जो है आपका कहाँ से लिया गया? भाई शास्त्रीय संगीत को भी को ही हम लोग क्लासिकल म्यूजिक कहते हैं, ठीक है। शास्त्रीय जो संगीत होता है उसको ही हम लोग क्लासिकल म्यूजिक कहते हैं। और ये आपका बेसिकली कहाँ से लिया गया है, जवाब दे दीजिए चलिएगा। तो भाई याद रखिएगा इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, सामवेद, ठीक है, सामवेद से लिया गया है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी दिया गया है सामवेद, यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, ध्यान से देखिएगा। प्रातः काल में गाया जाने वाला राग कौन सा है? प्रातः काल में गाया जाने वाला जो राग है वो आपका कौन सा है? फटाफट यहाँ पर जवाब जो देते हुए चलिएगा। तो भाई प्रातः काल में जो गाया जाने वाला राग है वो आपका बेसिकली यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, राग भैरवी, ठीक है, राग भैरवी है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी दिया गया यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, जो इस राग की उत्पत्ति है बेसिकली जो है आपका ठाऊ भैरवी से जो है मानी जाती है और ये जो है हमेशा प्रातः काल में गाया जाता है, इस वजह से यहाँ पर प्रातः काल में पूछा गया है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी दिया गया यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा कि भाई मृदंगम क्या होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका जवाब देते हुए चलेंगे। मृदंगम जो है आपका क्या होता है, मृदंगम, मृदंग, देखो मृदंग बजा करके बेसिकली आपका ये जाया जाता है। तो यहाँ पर सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, मृदंगम की अगर हम बात करते हो तो ये दो मुंह वाला क्या होता है, ढोल होता है। ठीक है, बेसिकली मृदंगम जो होता है गाँव में काफ़ी लोग मृदंगम जो है या मृदंग बजा करके जो है कीर्तन गाते हैं। तो मृदंगम बेसिकली क्या होता है, दो मुंह वाला ढोल होता है। तो यहाँ पर जितने लोग ऑप्शन नंबर ए जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके पेपर में यहाँ से क्वेश्चन जो है जो है बन सकता है। ध्यान से देखिएगा क्या पूछा गया है। पूछा गया भाई सितार का जनक, कई बार आपका पेपर में पूछा जा चुका है सितार का जनक किसे कहा जाता है। थोड़ा सा बड़ा कर ले, चलिए अभी जो है जवाब देते हुए चलिएगा। सितार का जो जनक है किसको कहा जाता है, तो भाई सितार का जो जनक है वो किसको कहा जाता है। जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया, तो भैया याद रखिएगा इसका जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा अमीर खुसरो। ठीक है, सितार का जनक जो है आपका अमीर खुसरो को माना जाता है, सभी को पता है अमीर खुसरो सितार के जनक। इसके अलावा हिंदी का प्रयोग सबसे पहले किया था। इसके अलावा यहाँ पर तानसेन दिया गया, तानसेन सभी को पता है अकबर के जो दरबारी कवि थे, दरबारी कवि थे नवरत्नों में से आपके एक अकबर, अकबर में से एक थे। बैजू बावड़ा देखिए दिया गया, बैजू बावड़ा जो थे ये आपके भारत के ध्रुपद गायक थे। ठीक है, भारतीय एक ध्रुपद गायक थे, कई बार आपके पेपर में आ चुका है। और पन्नालाल घोष जी की बात करते हैं तो एक प्रसिद्ध बांसुरी वादक थे। ठीक है, प्रसिद्ध बांसुरी वादक थे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है, औरत नामक चित्र का चित्रांकन किसने किया है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देते हुए चलिएगा। औरत नामक चित्र का जो चित्रांकन है वो आपका किसने किया है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, जवाब जो है सभी लोग देते हुए चलिए। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा भाई, औरत नामक जो चित्र है इसका चित्रांकन बेसिकली किया गया है रविंद्रनाथ ठाकुर। ठीक है, रविंद्रनाथ ठाकुर, ऑप्शन नंबर जो इसका बी दिया गया यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो इसका बी है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा। रविंद्रनाथ ठाकुर हो गया। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे यहाँ पर कि अजंता चित्रकारी किस कला से संबंधित है। बारह नंबर क्वेश्चन है, सभी लोग जवाब देते हुए चलिएगा। अजंता चित्रकारी जो चित्रकारी जो है आपका किस कला से संबंधित है, तो भाई याद रखिएगा भाई अजंता गुफा की, अगर अजंता की बात करते हैं तो ये बेसिकली आप सभी को पता है ये जो है महाराष्ट्र में अवस्थित है और भारत के भारत में जो है ये मतलब महाराष्ट्र में स्थित है और ये चट्टानों को काट करके बेसिकली यहाँ पर बनाया गया है अजंता की गुफाओं को। तो ये किस कला से, काल से संबंधित है आपको ये बताना है। तो भैया ये बौद्ध काल से, ठीक है, बौद्ध काल से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी दिया गया यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, कभी कभी पेपर में आता है कि अजंता की जो बेसिकली गुफाएं हैं वो कितनी चट्टानों को काट के बनाया गया है? तो 21 चट्टानों को काट के बनाया गया है, ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि भाई साहब पारसी धर्म के संस्थापक कौन है, बताइए। क्वेश्चन नंबर 13 इसका जवाब देते हुए चलिएगा। पारसी धर्म के संस्थापक आपके कौन है? सभी लोग यहाँ पर जवाब देते हुए चलिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर इसके बाद जो क्लास चलेगी संविधान वाली, उसको तो एटलीस्ट देखना मत भूलिएगा, क्योंकि संविधान वाली जो क्लास है सब लोग मिस कर देते हो। बहुत ज़्यादा थ्योरी की, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी की क्लास वो आपकी चल रही है। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक डाल दिया है और कमेंट बॉक्स में देखिए मैंने पिन भी कर दिया है। तो भाई पारसी धर्म के जो संस्थापक थे वो आपके बेसिकली कौन थे? जवाब देखिए आना शुरू हो गया है, जोरोस्टर। ऑप्शन नंबर जो इसका सी दिया गया है जोरोस्टर, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, पारसी विश्व का सबसे प्राचीन धर्म भी माना जाता है वैसे यहाँ पर, और 7वीं शताब्दी में, इसके अलावा यहाँ पर 7वीं शताब्दी में के आसपास क्या इसका जो है माना जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका सी दिया गया यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन अगर हम बात करते हैं 14 के बारे में, तो इसके बारे में तो सबको पता होगा कि भाई दीन इलाही धर्म जो है किसने शुरू किया था। आई होप इसका जवाब तो सबको पता ही होगा। दीन इलाही धर्म जो है किसके द्वारा जो है शुरू किया गया था, बाबर द्वारा या अकबर द्वारा? तो बिल्कुल सही जवाब आ रहा सर, दीन इलाही धर्म जो है आपका बेसिकली शुरू हो गया था अकबर के द्वारा। किसके द्वारा शुरू किया गया था भाई? अकबर के द्वारा शुरू किया गया था। तो जितने लोग यहाँ पर अकबर बोले तो ऑप्शन नंबर सी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जो है याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है। अच्छा, दीन इलाही धर्म सबसे पहले, या आप ऐसे कह सकते हो कि एकमात्र जो है उसको एक एक्सेप्ट करने वाले एकमात्र हिंदू जो है बीरबल थे, और उसके बाद किसी ने ना तो एक्सेप्ट किया ना तो ये जो आपका धर्म है चला था। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि हीनयान और महायान को दो आ, किस धर्म के दो भाग हैं? हीनयान और महायान जो है किस धर्म के दो भाग हैं? जवाब देते हुए चलिएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो साथियों याद रखिएगा हीनयान और महायान जो आपका बौद्ध धर्म के दो भाग हैं। ठीक है, बौद्ध धर्म के दो भाग हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका सी दिया गया यहाँ पर ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो जितने भी साथी जितने दोस्त यहाँ पर सी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखो आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग जवाब देने का प्रयास कीजिएगा। योग दर्शन के प्रतिपादक, देखिए जितने भी दर्शन है उनसे पेपर में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है, तो योग दर्शन के प्रतिपादक जो आपके कौन है? चलिए भाई बहुत ही अच्छी बात है, 16 नंबर क्वेश्चन है। तो 16 नंबर क्वेश्चन का जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया। तो भाई योग दर्शन के प्रतिपादक आपके पतंजलि। ठीक है, जितने लोग यहाँ पर पतंजलि ऑप्शन नंबर सी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। इसका प्रारंभ जो है जो है पतंजलि जी ने किया था, तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी दिया गया यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि भाई साहब कर्म का सिद्धांत, बताइए सर जी, कर्म का सिद्धांत जो है किससे संबंधित है? न्याय से, वेदांत से, मीमांसा से। सभी लोग यहाँ पर जवाब जो है देते हुए चलिएगा भाई। यहाँ पर याद रखिए कर्म का जो सिद्धांत है आपका मीमांसा से संबंधित है। अब भाई यहाँ पर मीमांसा का मतलब क्या होता है? मीमांसा का मतलब होता है गंभीर मनन या विचार करना, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका बी दिया गया यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या हुआ, कर्म का सिद्धांत बेसिकली यही कहता है कि जैसा कर्म वैसा फल, वही है कर्म का सिद्धांत और ये मीमांसा से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि भाई साहब वैसाखी किस राज्य में मनाए जाने वाला प्रमुख त्यौहार है? इसका तो जवाब सबको पता ही होगा, वैसाखी। बताइए सभी लोग फटाफट यहाँ पर जवाब देते हुए चलिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बैसाखी जो है पंजाब का, ठीक है, पंजाब का प्रमुख त्यौहार है। कभी-कभी पेपर में आता है कि बैसाखी बेसिकली कब जो है मनाया जाता है, तो फसल कटाई के दौरान जो है, फसल कटाई के दौरान जो ये त्यौहार आपका मनाया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका ए दिया गया यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि भाई साहब निम्नलिखित में से किस त्यौहार में सूर्य की पूजा की जाती है? निम्नलिखित में से किस त्यौहार में सूर्य की जो पूजा है वो बेसिकली की जाती है? तो भैया क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, जवाब देखिए बिल्कुल सही आ रहा है। तो भाई बुद्ध पूर्णिमा, होली, छठ और दीपावली। तो यहाँ पर देखिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो भाई यहाँ पर अगर देखा जाए तो उन्नीस नंबर क्वेश्चन में जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा छठ, ठीक ठीक है। छठ त्यौहार में जो आपका बेसिकली पूजा किया जाता है, आपका सूर्य जी की जो पूजा की जाती है। इसके अलावा होली आप सभी को पता है भाई, होली में अग्निदेव की पूजा की जाती है। बहुत कम लोग जानते हैं बट याद रख लीजिए क्योंकि प्रहलाद को जो है अग्निदेव ने ही बचाया था। इसके अलावा यहाँ पर दीपावली में लक्ष्मी जी की पूजा होती है। बुद्ध पूर्णिमा की अगर हम बात करते हैं ना, बुद्ध पूर्णिमा में अगर हिंदुओं की बात करें तो विष्णु जी की पूजा करते हैं, ठीक है। बुद्ध पूर्णिमा में विष्णु जी की पूजा होती है, ये चीज़ याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, चूहों के मंदिर के नाम से विख्यात मंदिर कौन सा है? चूहों के मंदिर के नाम से विख्यात मंदिर जो है आपका कौन सा है? तो भाई चूहों की मंदिर की अगर हम बात करते हैं तो इस नाम से जो विख्यात मंदिर है वो आपका हो जाएगा करड़ी माता का मंदिर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। करड़ी माता का मंदिर जो इसको कहते हैं, ये चूहों की उपस्थिति की वजह से जो है इसको बेसिकली करड़ी माता का मंदिर नाम भी दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए दिया गया है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए और भी बहुत सारे क्वेश्चन जो है आपके यहाँ पर बन सकते हैं, जैसे यहाँ पर करड़ी माता का मंदिर जो आपका कहाँ पे अवस्थित, ठीक है। करड़ी माता का जो टेम्पल है वो आपका राजस्थान में स्थित है, ये चीज़ जो है यहाँ पर याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि भाई साहब सांची का महान स्तूप कहाँ पे स्थित है? सांची का महान स्तूप जो है कहाँ पे अवस्थित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देते हुए चलिएगा भाई। तो याद रखिए दोस्तों, सांची का महान स्तूप जो एक छोटे से गांव में, मध्य प्रदेश के एक छोटे से गांव में अवस्थित है। तो यहाँ पर मध्य प्रदेश में ऑप्शन नंबर जो इसका बी दिया गया है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये चीज़ याद रखिएगा। भोपाल से बावन किलोमीटर की दूरी पर एक गाँव पड़ता है, वहाँ पे जो आपका सांची का महान स्तूप अवस्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, विवेकानंद रॉक मेमोरियल निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? विवेकानंद रॉक मेमोरियल जो है कहाँ पे स्थित है?
फटाफट यहाँ पर जवाब देते हुए चलिएगा। तो भाई विवेकानंद रॉक मेमोरियल जो है ये आपका तमिलनाडु, यहाँ पर ठीक है, काफ़ी लोग जवाब दे रहे हैं भाई तमिलनाडु, तो तमिलनाडु के रामेश्वरम में अवस्थित है। तो यहाँ पर जितने लोग option number B Rameswaram, Tamil, Tamil Nadu का रामेश्वरम जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा कि भाई साहब उत्तर प्रदेश में जैन और बौद्ध दोनों धर्मों का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल कौन सा है? यानी कि ऐसा कौन सा तीर्थ स्थल है जो जैन धर्म और बौद्ध धर्म दोनों का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है? फटाफट यहाँ पर जवाब देते हुए चलिएगा भाई। यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा भाई, कौशाम्बी। जितने भी साथी जितने भी दोस्त यहाँ पर कौशाम्बी जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। कौशाम्बी एक प्रसिद्ध नगरी है जो वत्स की राजधानी है और बौद्ध और जैन धर्मों का ये पुराना केंद्र है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी दिया गया है यहाँ पर ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, सारनाथ के बारे में याद रखिएगा। सारनाथ में जो है महात्मा बुद्ध जी ने अपना पहला जो उपदेश है सारनाथ में दिया था, ये चीज़ याद रखेंगे। इसके अलावा अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, जेरूसलम जो है किन लोगों का तीर्थ स्थल है? जेरूसलम जो है किन लोगों का तीर्थ स्थल है? देखो जेरूसलम की अगर बात करते हैं तो इजराइल की जो है राजधानी है, ये तो सबको पता ही है, ठीक है। इसके अलावा फिलिस्तीन की देश, फिलिस्तीन दो देशों की राजधानी माना जाता है यरूशलेम को। तो आपको यहाँ पर पूछा गया कि किन लोगों का तीर्थ स्थल है, तो भैया याद रखिएगा यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ईसाई, मुस्लिम, यहूदी। तो इसमें जो करेक्ट आंसर देखा जाए तो सारे के सारे हो जाएंगे, ठीक है। इनका, इन सब का जो तीर्थ स्थल माना जाता है, तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी दिया गया है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो जितने भी साथी यहाँ पर डी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है सभी को? चलिए आते हैं, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा कि भाई साहब संगीत नाटक एकेडमी कहाँ पे स्थित है? ये तो सबको पता ही होगा, संगीत नाटक एकेडमी जो है कहाँ पे अवस्थित है। सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देते हुए चलेंगे। चलिए संगीत नाटक एकेडमी जवाब देखिए बिल्कुल सही आ रहा है। तो ये जो है आपका बेसिकली न्यू दिल्ली में अवस्थित है। कुछ लोग देखिए न्यू दिल्ली में भी अवस्थित है, अगर उत्तर प्रदेश में आता है तो उत्तर प्रदेश के लखनऊ में अवस्थित है, ये भी याद रखिएगा। बट न्यू दिल्ली यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो इसका बी दिया गया यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप लोग फटाफट जो है साढ़े सात बजे आप सभी को पता है अगली क्लास होगी आपकी करंट अफेयर की, पॉलिटी की क्लास होगी, संसद के बारे में आज बताया गया, बहुत इंपॉर्टेंट जो है वीडियो आपका आने वाला है, तो उस वीडियो को देखना जो है मत भूलिएगा। तो आज की इस क्लास में सिर्फ इतना ही, अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद जय भारत। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार जरूर चेक लीजिएगा, नेक्स्ट क्लास का आपको लिंक देखने को मिल जाएगा। धन्यवाद।